हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Technical Vikas यूट्यूब चैनल और आज की इस वीडियो पे हम PUFFERPANEL इंस्टॉल करना जानेंगे वीपीएस पर कि वीपीएस पर कैसे आप PUFFERPANEL इंस्टॉल कर सकते हैं। PUFFERPANEL बेसिकली गेमिंग पैनल है जिसमें आप माइनक्राफ्ट के सर्वर, सी एस गो के सर्वर होस्ट कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम आपको एक माइनक्राफ्ट का सर्वर भी होस्ट करके बताएंगे कि आप इसे कैसे होस्ट कर सकते हैं। तो फटाफट चलते हैं। सबसे पहले आपको एक वीपीएस चाहिए, जो कि हमारे पास एक वीपीएस है डिजिटल ओशन का, हम इसे ले लेते हैं। हमने आईपी ले लिया। ओके, फिर इसके बाद ये देख सकते हैं कमांड है जो कि डिस्क्रिप्शन में आपको देखने को मिल जाएगा। ये सारी कमांड को यूज़ करके हम PUFFERPANEL को इंस्टॉल करेंगे। ओके, तो फटाफट इसके लिए हमें आपको, अ, हमें सबसे पहले पुट्टी पे जाना होगा और अपना वीपीएस लॉग इन करना होगा। ठीक, ओके, हमने वीपीएस अपना लॉगिन कर लिया। अब इसको आपको कुछ नहीं करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पे इंस्टॉल, अ, सूडो, अगर आपके पास नहीं है तो इसको इंस्टॉल कर लेना, वैसे ये होता है पहले से ही। और फिर इसके बाद हमें स्टेप बाय स्टेप सारे कमांड्स को यहाँ पे डाल देने हैं। ओके, फिर इसके बाद हमें इसको डालना है, कॉपी करना है थर्ड लाइन को, थर्ड कमांड को। तो ये अब डाउनलोडेड, डाउनलोड हो रहा होगा। Okay, running to get up update. ठीक है, ओके, तो ये हो चुका है। ठीक है, अब हम इसके बाद, अ, अपडेट आप इंस्टॉल करेंगे PUFFERPANEL को। सोर्स से डाउनलोड हो चुका है। ओके ओके, ये भी इंस्टॉल हो चुका है। अब हम इसको इनेबल कर देंगे PUFFERPANEL को। हमने यहाँ पे इनेबल भी कर दिया है। इसके बाद हमने यहाँ पे ऐड अ यूज़र करेंगे। जो भी आप ऐड यूज़र करना चाहते हैं उसको ऐड कर देंगे। यूज़र मतलब बेसिकली यहाँ पे यूज़र नेम पूछेगा, तो हम बेसिकली एडमिन कर देते हैं। ईमेल आईडी में कुछ भी दे, जो भी आपका ईमेल आईडी है उसको दे दीजिए, क्योंकि ईमेल आईडी के माध्यम से ही ये लॉगिन होगा। ओके, पासवर्ड में कुछ भी आप दे दें। ओके, इंटर कर दें, कंफर्म पासवर्ड कर दें। एडमिन देना है, यस हमें एडमिन देना है। ओके, तो ये हो चुका है। अब इसके बाद हम यहाँ पे PUFFERPANEL को स्टार्ट करेंगे, सॉरी PUFFERPANEL को स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट कर दिया हमने। इसके बाद हमें यहाँ पे जावा इंस्टॉल करना होगा, जिसके माध्यम से माइनक्राफ्ट सर्वर को, अ, रन करेंगे। ओके, और जेडीके इंस्टॉल करना है। ओके, यस, जावा वर्जन को भी चेक कर लेते हैं, ठीक है, जावा वर्जन चेक कर लीजिए। ओके, आ चुका है एटीन पॉइंट वन पॉइंट एटीन, ठीक है। अब अब हम फटाफट जाएंगे अपने आईपी पे और इस आईपी को कॉपी कर लेंगे और आईपी देख लेंगे क्या आया। इसके बाद आपको यहाँ पे eight nine eight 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 zero eight zero eight zero लगाना है। तो आप देख सकते हैं PUFFERPANEL आ चुका है। और जो हमने यहाँ पे ईमेल आईडी डाला था उसको डाल दीजिए। ओके, पासवर्ड दे दीजिए जो आपने पासवर्ड दिया था। ओके, और ये बार बार मांगेगा तो देख सकते हैं ये बेसिकली हम PUFFERPANEL का यूज़ वीपीएस पे इसलिए करते हैं क्योंकि ये पैनल काफ़ी लाइट वेटेड है और ज़्यादा रैम और सीपीयू नहीं लेता है। ओके, तो ये काफ़ी बेहतरीन होता है अगर आप एक वीपीएस पे माइनक्राफ्ट या सी एस गो का सर्वर चलाना चाहते हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो इसके बाद आपको सबसे पहले आप पैनल में लॉगिन करना है, उसके बाद आपको टेम्पलेट इंस्टॉल करना है। टेम्पलेट पे क्लिक कीजिए, इस पर क्लिक कीजिए, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे डालिए M C Minecraft, okay, Minecraft paper, ठीक है। माइनक्राफ्ट पेपर हमने इंस्टॉल कर दिया। पेपर मतलब माइनक्राफ्ट एम सी पेपर, ठीक है। इसको इंपोर्ट कर दीजिए और ये इंपोर्ट हो गया। ओके, इसके बाद हमें आपको यहाँ पे सर्वर ऐड करना है। सर्वर पर जाइए, ऐड कीजिए और यहाँ पे कौन सा आप इंस्टॉल करना चाहते हैं, यूज़ this. Okay, इसके बाद सर्वर का नेम, तो सर्वर का लिख लेंगे माइन, ठीक है। इसको ऐसे ही कर देंगे, नेक्स्ट कर देंगे, ठीक है। यूजर देना है, यूजर ऑलरेडी एडमिन है, अगर आपके पास और भी कई सारे यूज़र हैं तो उनको आप दे सकते हैं। नेक्स्ट कर दीजिए और इसको ट्रू कर दीजिए, बाकी सबको छोड़ दीजिए। और यहाँ पे रैम, आप कितना इसको रैम देना चाहते हैं, तो मैं इसको यहाँ पे दो जी बी दूंगा, two thousand M B, two thousand M B मतलब दो, दो जी बी लगभग, ठीक है। यहाँ पे वर्जन है, आप जो भी वर्जन देना चाहते हैं, वन पॉइंट सिक्सटीन पॉइंट फाइव है तो उसको ही रहने देते हैं। आप चाहें तो और भी कोई वर्जन दे सकते हैं, नहीं तो अभी हम और भी बताएंगे आपको कि कैसे आप इसमें कर सकते हैं। क्रिएट कीजिए, क्रिएट हो चुका है। इसके बाद हमें यहाँ पे इंस्टॉल करना होगा क्योंकि अभी हमने इसको डाउनलोड नहीं किया है, तो आगे हम सबसे पहले इंस्टॉल करेंगे। ओके, और फाइल पे आप देख सकते हैं ये हो चुका है। अब इसके बाद हम एक बार फाइल पे जाके चेक करेंगे कि हमारे सारे डेटे आ चुके हैं। तो हमारे देख सकते हैं तीनों डाटा आ चुके हैं, ठीक है। इसके बाद हम यहाँ पे कंसोल पे आएंगे और अपना ये स्टार्ट कर देंगे। ओके, तो ये जो हमारा जो है सर्वर वो स्टार्ट होने लगेगा। तो फटाफट हम अपना अब इसको चेक करने के लिए अब सबसे पहले हम अपना यहाँ पे टी लॉन्चर ओपन कर लेते हैं। तब तक टी लॉन्चर ओपन हो रहा है तब तक हमारा सर्वर भी रेडी हो रहा है। ओके, तो 1.16.5 था ना, ओके 1.16.5, ओके इंटर कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारा सर्वर बन के रेडी हो चुका, बट हम सर्वर अभी स्टॉप करेंगे क्योंकि हम ये क्रैक्ड वर्जन को आ, मतलब इनेबल करना होगा, तो उसके लिए फाइल पे जाना है। ओके, इसको रिफ्रेश कीजिए, सारे फाइल आपको देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ सर्वर डॉट प्रॉपर्टीज़ में आ जाइए, सर्वर डॉट प्रॉपर्टीज़, ये यहाँ पे आइए और यहाँ ऑनलाइन मोड होगा। ओके, एक बार ऐसे सर्च कर लीजिए, control plus F. Okay, online mode यहाँ पे ट्रू है, तो F F A L S false कर दीजिए। ओके, सेव कर दीजिए। तो अब ये फॉल्स हो चुका है, तो यानी अब आप कनेक्ट कर पाएंगे टी लॉन्चर से। फिर इसको स्टार्ट कर दीजिए, माइनक्राफ्ट सर्वर पर जाइए, मल्टीपल पे जाइए, उसके बाद हमें आईपी चाहिए होगा, तो आईपी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ये आईपी है। स्टार्ट हो रहा है सर्वर, अब हम चलते हैं, स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। कनेक्ट पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे आईपी डाल देते हैं और ज्वाइन कर लेते हैं। ओके, तो आप देख सकते हैं ज्वाइन हो गया। तो आप देख सकते हैं हम यहाँ पे अपने आ चुके हैं, ठीक है। मैं आपको यहाँ पे दिखा भी देता हूँ, ये कनेक्टेड है, आप नीचे देख सकते हैं पैनल में दिख रहा है this G X G X killer Vikas joined फला फला फला, ठीक है। तो ऐसे आप बना सकते हैं। तो होप्स आपको आज का वीडियो पसंद आया और PUFFERPANEL कैसे वर्क करता है, कैसे इंस्टॉल करता है, ये सारी चीज़ें आप जान गए होंगे। होप्स आपको वीडियो पसंद आया हो और ज़रूर लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। Thank you for watching, bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।